हेलो इंडिया, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel YT prep up पर। तो आज हम लोग पढ़ेंगे most expected question of profit and loss, जो कि पिछले एग्जाम में प्रीवियस ईयर में आपको पूछा गया है और आगे भी पूछे जाने की संभावना है। आपको दिखेगा कि किस किस ईयर में आया है और यही सब क्वेश्चन बार बार रिपीटेड फ्रिक्वेंटली रहता है। तो आइए वन बाय वन अच्छे से कवर करते हैं और सीखते हैं कि कैसे हम बनाएंगे कम समय में, ठीक है। तो सबसे पहला जो आपका सवाल है, एक दुकानदार फल खरीदने और बेचने में तौल से छेड़छाड़ कर 18% तक धोखा देता है, तो उसका कुल लाभ प्रतिशत क्या होगा? देखिए 2016 में पूछा गया है, 2016 में ही बहुत बार पूछा गया है, 5 से 6 बार, और ये 2002 का सवाल था। तो देखिए ऐसा सवाल ही हम लोगों को बनाना है जो कि बार बार एग्जाम में पूछा जाता है। तो एक बात आप लोगों को क्लियर कर लीजिए कि अगर आप rrb ntpc या ग्रुप डी की तैयारी कर रहे हैं तो आप सिर्फ प्रीवियस ईयर पे जोड़ दीजिए, अच्छे से बनाइए, बहुत ज्यादा अच्छा स्कोर कर सकते हैं आप, ठीक है। लेकिन यही है कि आप क्वेश्चन तब बनाएंगे जब आपका बेसिक क्लियर होगा। उसी के लिए हम आपको पहले बेसिक पढ़ा देते हैं, फिर आपको क्वेश्चन बताते हैं, ठीक है। तो इसमें दुकानदार क्या कर रहा है, जब वो किसी से खरीदा था तब भी 18% का धोखा दिया था उसको, जब किसी को बेच रहा है तब भी 18% का धोखा दिया था, ठीक है। अब वो धोखा कैसे दे पाया खरीदने में, ये तो हम लोगों के सोचने के लिए नहीं है, कुछ लोग इसी में सोच के रह जाएंगे। हम लोग ये देखेंगे कि क्वेश्चन कैसे बना। तो दो बार उसको 18% का प्रॉफिट हुआ, जब वो खरीद रहा था तब भी उसी को फायदा हुआ 18% का, जब बेच रहा था तब भी उसी को फायदा हुआ 18% का। तो इस टाइप का जब भी क्वेश्चन हो परसेंटेज में कि एक बार उसको प्रॉफिट हो, एक बार उसको लॉस हो, या फिर दोनों बार उसको प्रॉफिट ही हो जाए, तो फिर उसका क्या होता है, फॉर्मूला हम आपको बता चुके हैं, A plus B plus A into B by hundred. अगर सिर्फ प्रॉफिट है तो जहां जहां प्लस है वहां वहां प्लस रहेगा, लेकिन अगर लॉस हो जाएगा प्रॉफिट में ऐड देंगे और लॉस में सब्ट्रैक्ट देंगे, ठीक है। तो यहां तो दोनों जगह उसी को फायदा हो रहा है, तो क्या करना है, 18% का फायदा है तो 18 प्लस 18 प्लस 18 इंटू अठारह बाई हंड्रेड, इसको अच्छे से ध्यान में रखिए, ठीक है। अगर लॉस हो गया होता, बोलता है कि 18% का फायदा हुआ, 15% का लॉस हुआ, तो यहाँ 18 लेकिन यहाँ माइनस पंद्रह देते, फिर यहाँ प्लस, यहाँ 18 इंटू माइनस पंद्रह करते और वो इसको कट काट छांट के फिर यहाँ पे माइनस आ जाता और ये भी माइनस था, इन दोनों को जोड़ते और इससे सबट्रैक्ट कर देते, ठीक है।
क्लियर? लेकिन क्वेश्चन हमारा क्या है, दोनों प्रॉफिट है तो उसके हिसाब से कर रहे हैं, तो अठारह अठारह आपका छत्तीस हो गया और अठारह इंटू अठारह थ्री ट्वेंटी फोर हो गया बाई हंड्रेड, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, thirty six plus three point two four, hundred है तो दो डिजिट के बाद डेसिमल डालेंगे तो क्या हो जाएगा, thirty nine point two four, यही हमारा आंसर हो जाएगा। क्लियर हुआ? यही क्या हो जाएगा, हमारा आंसर हो जाएगा। तो हमारा आंसर हो जाएगा option number B thirty nine point two four. Clear हुआ सबको? अगर लॉस रहता, अगर यहीं पे बोल, कुछ बच्चे बोलेंगे सर लॉस वाला भी एक बार बता दीजिए तो अच्छे से समझ में आ जाए। मान लीजिए बोलता कि बीस परसेंट का प्रॉफिट हुआ और दस परसेंट का लॉस हुआ, तो क्या करते, बीस प्लस माइनस दस, जो प्रॉफिट हुआ वो प्लस में है, जो लॉस हुआ उसके आगे माइनस लगाए, प्लस बीस गुना माइनस दस बाई सौ, तो क्या हो जाएगा, एक जीरो एक जीरो एक जीरो कैंसिल, बीस माइनस दस और दो गुना माइनस एक माइनस दो, तो माइनस दो और प्लस माइनस माइनस होता है। अब इन दोनों को, दोनों माइनस में आ गया तो माइनस वाले को अलग जोड़ लीजिए, दस और दो बारह, तो बीस माइनस बारह इक्वल टू आठ परसेंट, उसको क्या होता है, आठ परसेंट का टोटल प्रॉफिट होता। अगर आठ के आगे माइनस आ जाता रिजल्ट में तो माइनस क्या शो करता, लॉस शो करता कि उसको लॉस हुआ है टोटल में। यहाँ भी क्या हुआ, प्लस में तो टोटल प्रॉफिट। क्लियर, समझ में आया? समझ में आ गया होगा। अब चलते हैं हम अगले सवाल पर। देखिए कोशिश कीजिए बनाने का, अगर बनता है तो। अब हमारा अगला सवाल है, एक व्यापारी दस रुपए की ग्यारह नारंगी के हिसाब से खरीदता है, तो ग्यारह नारंगी दस रुपए में खरीदा है और ग्यारह रुपए में दस नारंगी के भाव से बेचता है। ये क्वेश्चन आपको हम क्लास में बता चुके हैं, जो हमारा प्रॉफिट एंड लॉस का part one, part two, part three देखें, बहुत उनको उनसे ये क्वेश्चन बन जाएगा। जो नहीं देखें वो आइए समझिए, जो देखें वो कोशिश कीजिए बनाने का। क्या एक व्यापारी दस रुपए की ग्यारह नारंगी के हिसाब से खरीदता है, तो इसमें क्या करना है, पीसेस ग्यारह, रुपया कितना दस, ठीक है, पहला केस। सेकंड में क्या है, कितना पीस, यहाँ हमेशा याद रखिएगा इधर पीसेस लिखना है और इधर मनी लिखना है, ठीक है। ये ऐसा जब भी क्वेश्चन हो कितना पीस इतने में खरीदा और इतना पीस इतने में बेचा, हमेशा यही अप्लाई करेंगे मेथड, याद रखिए। और इसमें पूछा जाए कि फ़ायदा हो हुआ या नुकसान हुआ या फ़ायदा हुआ तो कितना का हुआ, तो ऐसा ही क्वेश्चन रहेगा, तो उसमें हमेशा यही मेथड का यूज करेंगे। क्लियर समझिएगा, कंसेप्ट बस इतना रहेगा कितने में खरीदा, इतना पीस इतने रुपए में खरीदा और इतना पीस इतने रुपए में बेचा, तो उसको प्रॉफिट हुआ या लॉस हुआ, जो भी हुआ उसका प्रतिशत बताइए, या फिर डायरेक्ट पूछ देगा प्रॉफिट है, आपको प्रॉफिट बता दिया जाएगा, या फिर लॉस है तो बताइए कितने का। तो कैसे हम बनाएंगे वो देखिए, जब भी ऐसा क्वेश्चन हो पीसेज इधर लिखिएगा, मनी इधर लिखिएगा, ठीक है। पहला केस हो गया। दूसरा केस में क्या है, ग्यारह रुपए में दस नारंगी, मीन्स पीस कितना है टेन और बेचा कितने में है ग्यारह में। अब क्या करना है ध्यान से समझिएगा, ऐसे करना और क्रॉस कर देना, क्रॉस कर देना इसको। तो जब क्रॉस करेंगे इधर वाला जो वैल्यू आएगा हमेशा सीपी कहलाता है, इधर वाला जो भी आएगा उधर हमेशा एसपी कहलाता है। ये दोनों आपस में क्या होता है, मल्टीप्लाई होता है। तो 10 गुना 10 क्या हो जाएगा, 100, और 11 गुना 11 क्या हो जाएगा, 121। तो ये सीपी हो गया और ये एसपी हो गया। हमेशा याद रखिएगा इस साइड वाला हमेशा सीपी होगा, इस साइड वाला हमेशा एसपी होगा। अब हम बताएंगे कि प्रॉफिट हुआ या लॉस। एसपी ज्यादा यानी कि प्रॉफिट है, तो प्रॉफिट परसेंट इक्वल टू क्या होता है, एसपी माइनस सीपी। तो SP minus CP by CP into hundred. तो एसपी माइनस सीपी क्या हो जाएगा, एक सौ इक्कीस में से सौ जाएगा तो इक्कीस, सीपी कितना है सौ और गुना सौ, सौ सौ कैंसिल, आंसर क्या हो जाएगा ट्वेंटी वन परसेंट का इसको क्या हो गया, प्रॉफिट हुआ है। कितने परसेंट का प्रॉफिट हुआ, ट्वेंटी वन परसेंट का। तुम्हारा आंसर क्या हो जाएगा, option number A twenty one percent. Clear, समझ में आया? तो इस टाइप का जो भी क्वेश्चन होगा इसी मेथड से हम बनाएंगे। समझ में आ गया होगा, खुद से ऐसा क्वेश्चन लीजिए और बनाइए, ठीक है, और देख लीजिए एग्जाम में पूछा हुआ सवाल है। तो आइए अगला सवाल देखते हैं। अमित एक बस 15% की हानि पर तेईस हजार आठ सौ रुपये में बेचता है। उसे 15% लाभ पाने के लिए बस को किस कीमत पर बेचना चाहिए? ये सवाल देखिए कितने एग्जाम में पूछा हुआ है, कितने शिफ्ट में पूछा हुआ है 2016 में है। तो इस क्वेश्चन को जल्दी से बनाइए फटाक से, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है। तो क्या कह रहा है सबसे पहले कि 15% का लॉस हुआ है और तेईस हजार आठ सौ रुपये में सेल किया है, तो यानी कि लॉस और एसपी दिया हुआ है आपको। लॉस इक्वल टू पंद्रह परसेंट और एसपी इक्वल टू तेईस हजार आठ सौ, ठीक है। अब आपको निकालना है कि ऐसा रेट बताइए जो कि वो बेचे फिर से और उसको पंद्रह परसेंट का फायदा हो जाए। तो हम तब तक नहीं निकाल पाएंगे वो जब तक कि हमको सीपी नहीं पता, क्योंकि फायदा या नुकसान आप सीपी पे ही हमेशा निकाल सकते हैं। जब तक आपको अपना खरीदारी रेट नहीं पता होगा तब तक आप कैसे पैसा बढ़ाएंगे कि कितना बढ़ाएं ताकि हमको इतना एग्जैक्ट फायदा हो। तो सीपी हमको पता होना चाहिए। तो बहुत लोग इस क्वेश्चन को कैसे बनाएंगे, पहले इसका सीपी निकालेंगे और फिर पंद्रह परसेंट गेन लेके एसपी निकालेंगे, ठीक है। उसमें आपका समय चला जाएगा। आप एक बार में बनाने का कोशिश कीजिए, सीखिए क्या करना है। सबसे पहले एसपी निकालना है तो सीपी निकालना है, तो सीपी कैसे निकालेंगे, हंड्रेड बाय लॉस हुआ है हंड्रेड माइनस लॉस, तो eighty five into twenty three eight hundred into. अब क्या करना है समझिएगा, ये आपका सीपी आ चुका है, सीपी मेरा आ गया। अब हमको निकालना है एसपी। एसपी का फॉर्मूला क्या होता है, एसपी का फॉर्मूला होता है hundred plus profit by hundred into CP, समझिएगा। और सीपी आपका आ चुका है तो आपको क्या चाहिए, hundred plus profit by hundred अगर इधर कर दें तो मेरा आंसर आ जाएगा। बहुत लोग इसको यहीं कैंसिल कर देंगे, सीपी निकाल लेंगे एक वैल्यू, फिर यहाँ सीपी पर पुट करेंगे और इस फॉर्मूले से आंसर लाएंगे। लेकिन हम लोग ऐसा नहीं करेंगे, हम लोगों को टाइम बचाना है, एग्जाम में बना रहे हैं, ठीक है, कहीं क्लासरूम नहीं, एग्जाम में बनाना है, तो एग्जाम में हमेशा ऐसा अप्रोच लगाएंगे जो मेरा समय कम ले, ठीक है।
तो इसी को आप सीपी रहने दीजिए, इसको कैलकुलेशन नहीं करेंगे, इनटू ये हो गया आपका पूरा का पूरा सीपी, ठीक है। सीपी इंटू क्या करना है, हंड्रेड प्लस प्रॉफिट, प्रॉफिट कितना है पंद्रह परसेंट का, तो हंड्रेड प्लस पंद्रह और बाय हंड्रेड, सेम चीज हुआ ना। अब एक जगह पे हम सॉल्व कर सकते हैं, ये हंड्रेड प्लस पंद्रह को डायरेक्ट अब एक सौ पंद्रह लिख दीजिए और इसको सॉल्व कर लीजिए। तो हंड्रेड से हंड्रेड कैंसिल, पांच से ये सत्रह बार में और ये पांच से तेईस बार में। अब सत्रह से ये जब कटेगा, सत्रह से जब इसको काटिएगा तो सत्रह से एक बार में और सत्रह से एक छः अड़सठ बच गया, सत्रह चौके अड़सठ, चौदह सौ। अब इसको जब आप मल्टीप्लाई कीजिएगा तो आपका आंसर आ जाएगा बत्तीस हजार दो सौ, ऑप्शन नंबर डी, ठीक है, बत्तीस हजार दो सौ आपका आंसर हो जाएगा। क्लियर, समझ में आई ये कंसेप्ट, समझ में आया? ध्यान से वन बाय वन सारे क्वेश्चन को समझते चलिए, अप्रोच समझते चलिए, बस प्रैक्टिस कीजिए इस पर, एग्जाम के पहले एक बार देख लीजिएगा, आपका स्कोर बहुत अच्छा आएगा, ठीक है। बस हमारे साथ बने रहिए लास्ट तक। अब अगला सवाल देखिए, एक व्यक्ति अपने मित्र को 10% हानि पर एक कार बेचता है, अपने दोस्त को 10% लॉस पे एक गाड़ी बेच दिया। यदि मित्र इसे 20% के लाभ पर बेचता है, समझिएगा, आप अपने दोस्त को बेचे और वो दोस्त किसी और को बेच दिया 20% प्रॉफिट पर, तो दोस्त जो बेचा था उसका रेट पता है, तो कार का जो रियल प्राइस था जो आप खरीदे थे वो बताना है। तो इस टाइप का जब भी क्वेश्चन होगा तो हम बता चुके हैं पार्ट थ्री में जाके देखिएगा प्रॉफिट एंड लॉस का। बस इस टाइप के क्वेश्चन में हमेशा क्या करना है, बस ध्यान से समझिएगा इस बात को कि लास्ट वाले का सीपी दिया हुआ है, क्या दिया हुआ है, लास्ट वाले का सीपी, तो जो प्राइस दिया हुआ है उसको लिख लीजिए। अगर लास्ट वाले का जब भी ऐसा क्वेश्चन हो हमेशा ध्यान में रखिएगा कि पहला दूसरे को भेज दिया, दूसरा तीसरे को भेज दिया, तीसरा चौथे को भेज दिया, कितना भी बोल सकता है। तो हमेशा क्या करना है, अगर लास्ट वाले का प्राइस दिया रहे और फर्स्ट वाले का कॉस्ट प्राइस पूछे तो आपको क्या करना है, into dash by hundred into dash by hundred, जितना बार बेचा जाएगा, सिर्फ अगर प्रॉफिट है तो हंड्रेड प्लस प्रॉफिट और लॉस है तो हंड्रेड माइनस लॉस। तो पहला केस में क्या है, दस परसेंट का हानि है तो हंड्रेड माइनस टेन, और दूसरे केस में क्या है, बीस परसेंट का प्रॉफिट है तो हंड्रेड प्लस ट्वेंटी, और दो ही बार बेचा गया है तो बस दो बार लिए, अगर तीन बार जाता तो फिर इंटू इतना करते, ठीक है। तो ये होता है, ठीक है, ध्यान से समझिएगा, ये करना है। लेकिन ये कब करना है, ये कब करना है, ये जो हम अप्लाई किए ये तब करेंगे। जनरली क्या इसका कंसेप्ट है कि हमेशा पहला दूसरा दूसरे तीसरे को तीसरा चौथे को बेचा, पहला का प्राइस दिया रहेगा। तो जब ये पहला का प्राइस दिया रहता तो मेरा मेन फॉर्मूला ये होता कि अगर लॉस है तो hundred minus loss by hundred into profit है तो hundred plus profit by hundred, ठीक है।
दो तीन केस है जो जिसमें लॉस रहेगा बस उसमें घटाना है, जिसमें प्रॉफिट है उसमें जोड़ना है, बात खत्म। और जो परसेंटेज वो परसेंटेज को पुट करेंगे। लेकिन ये पहला का जब कॉस्ट प्राइस दिया रहता, लास्ट वाले का पूछता तो हम करते ये प्रोसेस, ठीक है। लेकिन ये लास्ट वाले का गिवन है और पहले का पूछ रहा है तो हमको बस ज्यादा चेंजेस नहीं करना है, हम आपको पूरा समझा रहे, ज्यादा चेंजेस नहीं करना है, बस इसको पलट देना है। क्या करना है? पलट देना है। तो जब इसको पलटेंगे तो ये क्या हो जाएगा, ध्यान से समझिएगा, जब इसको पलटेंगे तो ये 100 बाय 100 माइनस टेन नाइन्टी और ये 100 बाय 120। क्या क्लियर हुआ? ध्यान से समझिए, जब भी लास्ट वाले का दिया रहे फर्स्ट वाले का पूछे तो बस ये वाला चेंज कर देना है, और अगर पहले वाले का दिया रहे लास्ट वाले का पूछेगा इस टाइप के क्वेश्चन में तो क्या करना है आपको पता है, जनरली सिंपल जैसे सीधा है वैसे स्ट्रेट कर देंगे। 90 बाय हंड्रेड होता, 120 बाय हंड्रेड होता। अगर आपका कॉस्ट प्राइस दिया होता और पूछता कि आपका मित्र जो बेचा है वो रेट बताइए, तब हम क्या करते हैं, तब आपका क्या होता, तब 90 बाय हंड्रेड, 120 बाय हंड्रेड होता। लेकिन जो मित्र बेचा वो प्राइस दिया हुआ है तो इसलिए हम जस्ट रिवर्स कर दिए, क्योंकि मेरा निकालना है, उल्टा चलना है, ध्यान से समझिए, पीछे चलना है तो यहाँ भी उल्टा कर देंगे, सीधा चलना रहेगा तो सीधा करेंगे। क्लियर? और बहुत आसानी से आप इस क्वेश्चन को बना लीजिएगा। तो क्या करना है, अब इसको सॉल्व कर लीजिए, एक जीरो से एक जीरो कैंसिल, नाइन से, अब एक जीरो से एक जीरो फिर कैंसिल, बारह से पाँच बार में, तो क्या आ जाएगा, पाँच के पीछे चार जीरो, ये हो गया आपका आंसर। तो जो स्टार्टिंग में जो इसका कॉस्ट प्राइस था तो वो क्या आ गया, option number C fifty thousand answer. Clear हुआ, समझ में आया? बहुत अच्छा कंसेप्ट है। प्रॉफिट एंड लॉस का पार्ट थ्री में भी आप जाके देख सकते हैं, वहां भी इसको पूरा अच्छे से एक्सप्लेन किए हैं, ठीक है। अब आइए देखते हैं, जब बबलू जूतों के विक्रय मूल्य में कमी करके इसे 360 रुपए से 345 रुपए कर देता है तो उससे 4% ज्यादा हानि होती है। जूतों का क्रय मूल्य ज्ञात कीजिए। समझिएगा, बबलू जो है विक्रय मूल्य में कमी करके पहले वो 360 में बेच रहा था, अब 345 में बेच रहा है, तो उसको 4% का लॉस हो रहा है। क्या हो रहा है, 4% का लॉस हो रहा है। तो जूतों का क्रय मूल्य ज्ञात कीजिए। तो इसको हम कैसे बनाएंगे? तो इस टाइप का जब भी क्वेश्चन रहे कि उसको इतना परसेंट का लॉस हो रहा है या फिर अगर इतना से इतना दाम बढ़ा दिया तो इतना परसेंट का प्रॉफिट हो रहा है, तो हम परसेंटेज से उस रुपी को कंपेयर करते हैं। कितना लॉस हुआ, 4%, और दोनों के बीच का प्राइस वैल्यू कितना है, 360 माइनस थ्री फोर्टी फाइव क्या हो गया, 15। मीन्स कि 4% का वैल्यू मेरा 15 है। क्लियर समझिएगा, ध्यान से इस क्वेश्चन को समझिए, बहुत आसान क्वेश्चन है कि अब जब भी प्राइस अप एंड डाउन हो तो परसेंटेज चेंज होगा, या फिर तो उसको प्रॉफिट होगा या फिर लॉस होगा। तो जो एग्जैक्ट जिस वैल्यू का अंतर होगा, अंतर कितना का है, पंद्रह का ही, वो उस परसेंटेज के क्या होगा, एग्जैक्ट बराबर होगा। तो चार परसेंट का वैल्यू पंद्रह, तो एक परसेंट का वैल्यू पंद्रह बाई चार, तो हंड्रेड परसेंट का वैल्यू ही हमेशा सीपी होता है। तो पंद्रह बाई चार इंटू हंड्रेड, तो चार से हंड्रेड को पच्चीस बार में कैंसिल, तो आपका आंसर क्या आ जाएगा, पच्चीस इंटू पंद्रह। ठीक है, आपका आंसर क्या आ जाएगा, पच्चीस इंटू पंद्रह आ जाएगा, तो हो जाएगा three seventy five. Option number B, option number B three seventy five, option number B three seven five आपका आंसर हो जाएगा। क्लियर हुआ, समझ में आया? समझ में आया? बहुत आसान है। जब भी ऐसा क्वेश्चन हो कि प्राइस या फिर बोलेगा कि कम था अब बढ़ा दें तो इतना परसेंट का प्रॉफिट हो जाएगा, तो दोनों के बीच का जो प्राइस का अंतर है वो एग्जैक्ट उस परसेंट के बराबर हो जाएगा। उसके बाद इस प्रोसेस से निकाल लीजिए, लॉस वाला बता ही दिया आपको, क्लियर है। और सीपी याद रखिएगा, सीपी ऑलवेज हंड्रेड परसेंट ही होगा, हमको कितना नहीं, और हमेशा सीपी पूछेगा, ठीक है। बहुत अच्छा सवाल था ये। अब अगले सवाल पर आइए। देखिए अगला सवाल क्या है, प्रतिशत लाभ के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा लेन देन सबसे उत्तम है। मीन्स आपको बताना है कि सबसे ज्यादा किसमें प्रॉफिट है। ए बी सी डी आपको चारों दिख रहा है, इन चारों को सॉल्व करके आपको बताना है कि सबसे ज्यादा प्रॉफिट किसमें है। तो बहुत आसान है, आपको सीपी दिया हुआ है और प्रॉफिट दिया हुआ है, तो आपको क्या करना है, बस आपको निकालना है प्रॉफिट परसेंट, यानी कि 29 है तो 29 by sixty into hundred, तो 29 by sixty into hundred क्या होगा, वन बाय वन निकालेंगे सबका। दूसरे का क्या हो जाएगा, 17 है प्रॉफिट और 40 है सीपी, तो 17 बाई फोर्टी इंटू हंड्रेड, ठीक है। तो इसी तरह चारों हो जाएगा, तो पहले का क्या आ जाएगा 48.33 परसेंट, दूसरे का क्या आ जाएगा आपका 42.5 परसेंट, ठीक है। तीसरा का क्या कैसे निकालेंगे, प्रॉफिट आपका 21 और सीपी आपका 50, तो 21 बाई फिफ्टी इंटू हंड्रेड, तो 50 से दो बार में 42 डायरेक्ट आ गया आपका, ठीक है। और तीसरा क्या है, चौथा क्या है आपका 14 बाई थर्टी इंटू हंड्रेड, तो ये तो कैंसिल होगा नहीं, तो इसका क्या हो जाएगा 140 बाई थ्री, इसको सॉल्व कर लीजिएगा, तीन से चार बार में बारह, तो तीन से छः बार में तो छियालीस पॉइंट छः छः रहेगा, ठीक है। तो अब देख लीजिए किसमें सबसे ज़्यादा हाईएस्ट है, इस वाले में तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, सबसे ज़्यादा प्रॉफिट किसमें है, ए वाले केस में। क्लियर। इस टाइप का सवाल पूछता है rrb ntpc में, कुछ अलग है, एग्जाम में आएगा तो कंफ्यूज नहीं होना है, बहुत आसान रहता है, ऐसा नहीं देखिए कि अब सबको सॉल्व करना पड़ेगा, बहुत ईजी रहता है, ठीक है। तो ऐसे करके आंसर कर लेंगे, क्लियर।
जो एग्ज़ाम में सवाल पूछा गया है उसको बना के देखिए, अगर आपसे बन रहा है, आप उसमें अच्छा स्कोर कर रहे हैं तो जाके वो आपके लिए फ़ायदेमंद है, ठीक है। अब आइए अगले सवाल पर। हमारा अगला सवाल क्या है? एक बेईमान दुकानदार उसके सामान को पचासी रुपए की जगह सौ रुपए में बेचता है। एक बेईमान दुकानदार है, उसको पचासी रुपए में बेचना चाहिए था तो हंड्रेड रुपए में बेच दिया। तो और बोलता है कि वो जो सौ रुपए में बेच रहा है वो क्रय मूल्य है, इससे इसके क्रय मूल्य पर बेचने का दावा करता है, उसका लाभ प्रतिशत क्या है? तो सिंपल समझिए, उसको पचासी में बेचना था, पंद्रह रुपये बढ़ा के सौ में बेचा है तो कितना प्रॉफिट कमाया? पंद्रह रुपया। और कितना में उसको बेचना चाहिए था? पचासी में, तो पंद्रह बाई पचासी, पचासी पर ही देखेंगे इंटू हंड्रेड। सॉल्व कर लीजिए इसको, तो पाँच से तीन बार में, पाँच से सत्रह बार में और पाँच से हो गया, ये हंड्रेड ही रहेगा अभी, तो ये क्या हो जाएगा? थ्री हंड्रेड बाई सेवेंटी, ठीक है। तो आपका आंसर क्या आ जाएगा? आपका आंसर आ जाएगा सेवनटीन पॉइंट सिक्स फोर। क्या आ जाएगा? सत्रह पॉइंट सिक्स फोर, सत्रह पॉइंट छः चार परसेंट, ठीक है। सॉल्व कर लीजिएगा, बस कंसेप्ट बनाना ज़्यादा ज़रूरी है, सॉल्व तो आप कर, कर ही लेंगे, ठीक है। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए, सत्रह पॉइंट सिक्स फोर। क्लियर, समझ में आया? तो अब आइए अगले सवाल पर। अब अगला सवाल जो है, एक विक्रेता ने दीवार घड़ी ढाई सौ रुपए में बेचकर ट्वेंटी परसेंट लाभ कमाया, खरीदार उसे किस दाम में बेचे कि उसे बीस परसेंट का लाभ हो, प्राप्त हो। अब देखिए कि एक विक्रेता है जो दीवार घड़ी दीवार घड़ी दो सौ पचास रुपए में बेचकर बीस परसेंट का प्रॉफिट कमाया है। अब खरीदार जो उससे खरीदा है, अब वो कितना दाम रखे जो कि उसको भी बीस परसेंट का प्रॉफिट हो। क्लियर? तो देखिए बहुत आसान है, ज़्यादा कुछ नहीं। अगर परसेंटेज के हिसाब से सोचिए तो सीधा सीधी है कि एक दीवार घड़ी हम खरीदे ढाई सौ में, अब हमको उस पर बीस परसेंट का प्रॉफिट कमाना है, बस। इसके बैक जाने का जरूरत नहीं है। ये नहीं कि बीस परसेंट लाभ हुआ तब जाके दो सौ पचास रुपये कमाए, तब उसका सीपी निकालेंगे। एग्जैक्ट कह रहा है जो खरीदार है, जो खरीदा वो तो ढाई सौ रुपये में ही खरीदा ना। सिंपल समझिएगा, सिंपल समझिएगा, एक विक्रेता, एक दुकान वाला है, आप समझ लीजिए, आप समझिए कि मैं दुकान वाला हूँ, मैं आपको बेचता हूँ दो सौ पचास रुपये में, उस पर बीस परसेंट मुझे फ़ायदा हुआ। अब आप खरीद लिए, अब आप खरीदार बन गए और आप बेच रहे हैं दूसरे को, आपको बीस परसेंट कमाना है, तो आपका क्या हुआ रेट दो सौ पचास रुपया है और उस पर आपको बीस परसेंट का फ़ायदा चाहिए, बस इतना ही ना। तो दो सौ पचास पर बीस परसेंट का प्रॉफिट यानी कि hundred plus twenty by hundred.
तो क्या हो जाएगा? 250 गुना एक सौ बीस बाई सौ। दो सौ पचास क्या हो गया? सीपी और ये ट्वेंटी क्या हो गया? प्रॉफिट परसेंट। क्लियर है? तो एसपी निकालना है, एसपी निकाल देंगे, खरीदार का एसपी आ जाएगा। तो एक ज़ीरो एक ज़ीरो कैंसिल, पाँच से पाँच बार में, पाँच से दो बार में, तो क्या हो गया? अगर वो तीन सौ में बेचेगा तो उसको एग्जैक्ट ट्वेंटी परसेंट का प्रॉफिट होगा। क्लियर? तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? डी। समझ में आया? समझ में आ गया? अब अगला सवाल देखिए, एक घोड़ा को एक गाय प्रत्येक बारह हजार रुपए में बेचे गए। एक घोड़ा और एक गाय प्रत्येक बारह हजार रुपए में बेचा गया। घोड़ा को बीस प्रतिशत का हानि पर तथा गाय को बीस प्रतिशत के लाभ पर बेचा गया। ठीक है, तो इस टाइप के जितना भी क्वेश्चन होता है इसको कभी बेसिक से नहीं बनाइएगा कि दो दे दे या फिर बोलेगा दो घोड़ा ही है, दोनों का दाम बारह बारह हजार प्रत्येक का है और एक को बीस परसेंट लॉस पर एक को बीस परसेंट फायदा पर बेचा गया है, तो बताइए एग्जैक्ट क्या हुआ है। ठीक है, पूरा लेन देन का कहानी बताना। तो इस केस में आपको हमेशा क्या करना है, ध्यान से समझिएगा इस बात को कि जो परसेंटेज है, परसेंटेज का बहुत बड़ा इसमें खेल होता है। सीधा सीधी अगर same percentage ups and down हुआ है, अगर परसेंटेज अलग है तो क्या लगाना है, A plus B plus A into B by hundred. अगर जहाँ लॉस हुआ वहाँ पे माइनस का यूज कर देंगे बस। लेकिन अगर परसेंटेज सेम है, बीसी फायदा भी हुआ बीसी लॉस भी हुआ है, तो अलग अलग सामान है फिर भी, तब उस पर डायरेक्ट आपको लगाना है ए बाई टेन का होल स्क्वायर। परसेंटेज का बहुत बड़ा खेल है। ठीक है, तो बीस बाई टेन है तो क्या हो गया, टू का स्क्वायर फोर, फोर परसेंट का, और इस केस में हमेशा लॉस होता है। क्लियर समझिएगा, जब भी ये केस दिया हो कि पहले पर फायदा दूसरे पे नुकसान सेम परसेंट का, तो उस केस में हमेशा लॉस होगा। ठीक है, या फिर दोनों में से कुछ भी हो, पहले फायदा फिर नुकसान, या फिर पहले नुकसान फिर फायदा, हमेशा लॉस ही होगा और फॉर्मूला यही रखना है। अगर परसेंटेज सेम है तो, परसेंटेज सेम नहीं तो इस पे पुट कीजिए, सॉल्व कीजिए, प्लस में आया तो प्रॉफिट, माइनस में आ गया तो लॉस। क्लियर हुआ? और इसका जस्ट पहले क्वेश्चन बताया है, अगर ये समझ में नहीं आ रहा है तो इससे आपको क्या करना है, जाके चेक करना है। एक बार हम इस पे बता देते हैं क्या करना है, समझिएगा। बीस परसेंट पहले पर फायदा हुआ तो प्लस बीस, दूसरे पे लॉस हुआ बीस का तो माइनस बीस, ठीक है, प्लस ए इंटू बी तो twenty into minus twenty by hundred, क्योंकि दूसरे पे लॉस है तो माइनस बीस, तो ये क्या हो जाएगा zero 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 cancel, तो minus in two into two minus four, और ये माइनस ट्वेंटी और ये twenty, twenty minus twenty minus four minus twenty four, तो ये क्या हो गया माइनस चौबीस में से बीस गया तो माइनस चार परसेंट। ये माइनस क्या शो कर रहा है, लॉस शो कर रहा है। क्लियर? इस मेथड से भी बना सकते हैं। और इसमें क्या है, अगर अभी दोनों बीस है तब ना, तो, तो हम आपको आसान तरीका बता दिए बाई टेन कर दिए, लेकिन अगर एक बीस एक दस होता तो फिर इसी मेथड का हमेशा यूज करना है। परसेंटेज चेंज तो इस मेथड का यूज करिए।
ये मेथड सारे परसेंट पर एप्लीकेबल होगा। जब भी ऐसा क्वेश्चन होगा कितना पे प्रॉफिट इतना पे लॉस, या दोनों पे प्रॉफिट या दोनों पे लॉस, हमेशा इसका यूज कीजिए। क्लियर? बस प्रॉफिट के लिए प्लस और लॉस के लिए माइनस का यूज कर लेना है, जो कि आपको समझा दी। लेकिन ऑप्शन में ऐसा कुछ है नहीं, तो ऑप्शन में क्यों नहीं है? तो ऑप्शन में दे दिया है कि एक हज़ार रुपये का हानि हुआ या फिर एक हज़ार रुपये का लाभ हुआ या कोई हानि या लाभ नहीं हुआ या दो हज़ार रुपये का लाभ हुआ। तो समझिएगा इस टाइप के क्वेश्चन में हमको ये पता चल गया कि चार परसेंट का लॉस हो रहा है। अब निकालेंगे कि सीपी क्या था, तो चौबीस हजार क्या है, एक घोड़ा और एक गाय को बेचा गया था, एसपी क्या था, तो एसपी आपका बारह बारह चौबीस हजार आ गया। अब निकालना है हानि, चारों ऑप्शन देखिए, हानि हुआ कि लाभ हुआ ये देखना है। तो जब तक सीपी नहीं पता चलेगा, परसेंटेज में अगर ऑप्शन रहता कि फोर परसेंट लॉस, तो यहीं पे टिक कर देते, लेकिन यहाँ रुपी में दे दिया तो हम इसको रुपी में कन्वर्ट करेंगे। तो कैसे करेंगे, पहले इसके लिए हम सीपी निकालेंगे। तो सीपी क्या हो जाएगा, तो चार परसेंट का नुकसान हो रहा है, तो सीपी का क्या होता है, hundred by hundred minus loss, तो ninety six into twenty four thousand. ठीक है, अब समझना है छियानवे से ट्वेंटी फोर थाउजेंड है, तो हम चौबीस हज़ार को क्या करते हैं, चौबीस गुना एक हज़ार कर देते हैं। चौबीस से छियानवे को चार बार में, चार से इसको पच्चीस बार में, पच्चीस गुना हज़ार पच्चीस हज़ार। अब समझिएगा, बेचा है चौबीस हज़ार में, खरीदा था पच्चीस हज़ार में, तो नुकसान कितना का हुआ, एक हज़ार रुपये का। एक हज़ार रुपये का इसको नुकसान हो गया, तो हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, एक हज़ार रुपये का हानि हुआ। क्लियर समझ में आई? ये क्वेश्चन बहुत अच्छा सवाल है और क्लास में भी ये क्वेश्चन बता चुके हैं प्रॉफिट एंड लॉस का। जो पूरा क्लास किए होंगे तीनों पार्ट, उनको पता चल गया होगा कि सेम क्वेश्चन। और हम आपको बताए भी थे कि आपको बताएँगे कि एग्जाम में डिट्टो पूछा जाता है। अब आइए जल्दी से ये सवाल बनाइए, बहुत आसान सवाल है और देखिए 2016 में ही उठाया जा रहा है और पूछा जा रहा है। ये सवाल जल्दी से बनाइए। क्या है, 120 वस्तुओं का क्रय मूल्य 80 वस्तुओं की विक्रय मूल्य के बराबर होता है, तो लाभ प्रतिशत बताइए। मीन्स कि 120 वस्तुओं का क्रय मूल्य मानी वन, यानी कि 120 CP equal to 80 of SP। 120 of CP equal to 80 of SP है। जब भी ऐसा क्वेश्चन हम बताए हैं कि अगर एसपी छोटा है, एसपी के साथ जो वैल्यू है अगर वो छोटा है, तो हमेशा इस केस में क्या होगा, प्रॉफिट होगा। क्या होगा, प्रॉफिट होगा। ठीक है, और इसको सॉल्व कैसे करना है, clear, larger value minus a smaller value, larger value minus a smaller value by हमेशा वैल्यू ऑफ एसपी, हमेशा कंफ्यूज नहीं होना है, इंटू हंड्रेड, चाहे प्रॉफिट हो चाहे लॉस हो, ये फॉर्मूला बदलेगा नहीं। क्लियर, ये फॉर्मूला सेम रहता है, आपका आंसर सेम आएगा। क्लास में बता चुके हैं, एक बार जाके आप देख सकते हैं।
तो लार्जर वैल्यू क्या है? 120, 120 minus eighty by value of S P, S P के साथ क्या है? 80 है, इंटू हंड्रेड। एक सौ बीस में से अस्सी गया तो चालीस बाय अस्सी इंटू हंड्रेड, तो चालीस से दो बार में, दो से पचास बार में, तो क्या आ गया? फिफ्टी परसेंट का प्रॉफिट। क्लियर? फिफ्टी परसेंट का प्रॉफिट। हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, फिफ्टी परसेंट। ये क्वेश्चन बहुत अच्छा सवाल है, 2016 में देखिए चार बार पूछा गया है, तो अब ऐसा क्वेश्चन पूछा जा रहा है, तो इस क्वेश्चन पे बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस कीजिए और आप जाके क्लास देख लीजिए, आपको और ज़्यादा अच्छे से समझ में आ जाएगा, ठीक है। वहाँ पे बहुत सवाल इस पर बताएं, यहाँ भी ध्यान से एक बार फिर से समझ लीजिए जब भी ऐसा क्वेश्चन हो। देखिए क्या दिया हुआ था कि 120 वस्तुओं का क्रय मूल्य लिख लिया, 80 वस्तुओं के विक्रय मूल्य के बराबर है, तो बराबर किए और 80 ऑफ एसपी लिख लिया। अब आपको क्या करना है, अगर एसपी के साथ जो वैल्यू है वो छोटा है तो प्रॉफिट होगा, बड़ा है तो लॉस होगा। तो देख लिए प्रॉफिट हुआ, प्रॉफिट हो चाहे लॉस हो, फॉर्मूला हमेशा ये लगाना है, larger value minus smaller value by हमेशा value of SP. Larger value यहाँ 120 था, पुट किए, स्मॉलर वैल्यू 80 था, पुट किए, और वैल्यू ऑफ एसपी, एसपी के साथ जो वैल्यू था हमेशा 80, हमेशा नहीं मतलब हमेशा नीचे में वैल्यू ऑफ एसपी लेना है, अभी 80 है तो 80 इंटू हंड्रेड, ठीक है। एसपी के साथ जो वैल्यू है वही हमेशा नीचे आएगा। समझ में आया? तो ये है आपका आंसर 50%। अब समझ में आ गया होगा, समझ में आ गया है तो बता दीजिए। बहुत अच्छा सवाल था ये, ठीक है, तो बहुत अच्छा सवाल था। अब चलिए अगले सवाल पर चलते हैं। अगला सवाल है आपका कि यदि एक वस्तु की लागत छब्बीस रुपए है और उसे पंद्रह परसेंट लाभ से बेचा जाता है तो उसका विक्रय मूल्य क्या होगा? मतलब एक वस्तु का लागत छब्बीस रुपया है, यानी कि सीपी छब्बीस रुपया है और पंद्रह परसेंट उसको प्रॉफिट कमाना है, तो विक्रय मूल्य बताइए एसपी। देखिए कितना आसान सवाल पूछा गया, बहुत आसान। एसपी निकालना है तो एसपी इक्वल टू क्या होता है, हंड्रेड प्लस प्रॉफिट, तो पंद्रह परसेंट का प्रॉफिट चाहिए बाय हंड्रेड इंटू सीपी छब्बीस। अब इसको सॉल्व कर लेना है, एक सौ पंद्रह बाई सौ गुना छब्बीस, इसको सॉल्व कर लीजिए, ठीक है। इसको बस आपको सॉल्व करना, आपका आंसर क्या आ जाएगा twenty nine point nine zero, यही आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। क्लियर, समझ में आ गया, यही आपका आंसर हो जाएगा। बहुत आसान था। तो आज के लिए इतना ही सवाल है जो हम आपको बताए, इस पर प्रैक्टिस कीजिए, बहुत अच्छे से बनाइए और समझ में आ गया हो तो जल्दी से लाइक बटन पर प्रेस कर दीजिए और जो नए इस चैनल पर वो सबसे पहले सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन दबाना नहीं भूलिएगा, क्योंकि बेल आइकन पर प्रेस कीजिएगा तभी आपको हमारा सारा अपडेट मिलता रहेगा, ठीक है। फिर मिलेंगे प्रॉफिट एंड लॉस का, लॉस का most expected question series part two के साथ। इसमें भी बहुत सारा कंसेप्ट, बहुत सारा सवाल बचा हुआ है जो हम आपको अगले क्लास में कवर करवाएंगे। तो आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।